भरा नहीं भावों से जो बहती जिसमें रसधार नहीं, वह हृदय नहीं वह पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। आज सत्तरवें गणतंत्र दिवस के मौके पे मैं कुंदन कुमार सिंह आप सभी के लिए एक नया संदेश लेकर आया हूं। आप कृपया करके इस संदेश को मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाने की कोशिश कीजिएगा। आज जब हमारा देश सत्तरवें गणतंत्र दिवस दिल्ली राजपथ पर मना रहा था, तो इस चीज़ का मैं विटनेस था कि मैं अपने 25वें साल और अपना 25वां गणतंत्र दिवस दिल्ली में मना रहा था और मेरी आंखें, मेरी नंगी आंखें इन सब दृश्यों को देख रही थी जो आप इसमें देखेंगे। ये देखते देखते ऐसा प्रतीत हो रहा था कि कितना महान हमारा भारतवर्ष है, जो जिसने पहले आज़ादी के लिए लगभग 200 वर्षों तक अंग्रेजों से संघर्ष किया। इसके बाद सन 1950 में 26 जनवरी को हमारा देश गणतंत्र बना और फिर उसके बाद जो दिल्ली राजपथ पे हमारी परेड होती है वो पूरे विश्व में ऐसा कोई दूसरा देश नहीं है जो हमारे देश की तरह पथ प्रदर्शन करता हो। तो आप देखिए, इस मौके पे दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति हमारे देश आए हुए थे, ये मुख्य अतिथि थे और ये सारी चीज़ें मेरी आंखों के सामने चल रही थी। मैं पहली कतार में ही इनफैक्ट बैठा था और बहुत ही ज़्यादा उत्सुकता हो रही थी, उतनी उतना ही ज़्यादा गौरवान्वित महसूस कर रहा था कि मैं कितना खुशनसीब हूँ जो भारतवर्ष जैसे देश में पैदा हुआ हूँ और आप सभी को बहुत ज़्यादा गर्व करना चाहिए। दोनों तरफ राजपथ के दोनों तरफ इतनी ज़्यादा भीड़ थी, इतने ज़्यादा लोग थे, मानो संपूर्ण देश एक ही जगह उतर आया हो। ऐसा लग रहा था कि कितने सारे लोग हैं, इतनी जनता हमारे यहाँ है जो इस छब्बीस जनवरी की परेड का विटनेस करने आई हुई है। बहुत ही ज़्यादा गौरवान्वित महसूस कर रहा था और आप सभी को बहुत गौरव होना चाहिए। आप सभी को संकल्प लेना चाहिए कि हम इस देश के लिए जिस भी तरीके से जितना कुछ कर सकते हैं करेंगे, हमेशा और हमेशा। ये देखिए, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी और बाकी सुरक्षा बलों की जो परेड थी, बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से, बहुत ही उम्दा प्रदर्शन, कदम से कदम मिलाकर चल रहे थे और किस तरीके से ऐसा लग रहा था मानो जिस पंक्ति में 50 लोग खड़े हों, आप अगर सामने से देखें तो आप पहचान नहीं पाएंगे कितने लोग खड़े हैं, आप गिन नहीं सकते। अगर हाथ चल रहे हैं तो बिल्कुल एक जैसे, पांव चल रहे हैं तो बिल्कुल एक जैसे, एक साथ एक ही कदम कदम से मिला मिला के। उतना ही नहीं, आज इस मौके पे भारत ने अपना शौर्य, पराक्रम और जितनी भी शक्तियां, जितनी भी चीज़ें हासिल की है हर क्षेत्र में, चाहे वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी का क्षेत्र हो, हमारा गन्स, वीपन्स या फिर लड़ाकू विमान हो, आप लड़ाकू विमान बिल, बिल्कुल देख सकते हैं, उनका प्रदर्शन बहुत ही उम्दा था। मैं कोशिश करूंगा आपको कुछ वीडियो प्रोवाइड करने की जो मैंने देखी है, मैंने रिकॉर्ड की हुई है, तो आप कृपया करके उन वीडियो को देखिए और बहुत ही जोशीले अंदाज में हो जाइए। जब ये चीज़ें प्रदर्शित की जा रही थी तो ऐसा लग रहा था मानो धरती ने घूमना बंद कर दिया हो, आकाश थम सा गया हो, सूर्य रुक सा गया हो और चिड़ियों ने चहचहाना बंद कर दिया हो, और सभी ये सोच रहे हैं कि इस भारतवर्ष में क्या हो रहा है जहां इतना जन सैलाब, सैकड़ों हजारों लाखों की संख्या में लोग राजपथ के दोनों तरफ खड़े हैं और उनकी आंखें सिर्फ टिकी है तो भारत की प्रदर्शन पे, भारत की सुरक्षा के जवान और बाकी चीज़ें जो चल रही है हमारे सामने, कितनी ही बड़ी बात होगी। तो आप सभी से गुजारिश करूंगा कि कृपया इस संदेश को मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाएं। और मेरा ये मानना है इनफैक्ट कि आप जिस चीज़ में, आप अगर इस देश में जन्मे हैं तो दिस, इस देश को कुछ न कुछ ज़रूर दे के जाएं, चाहे वो किसी भी फील्ड में हो आप, चाहे अगर स्टूडेंट हैं तो इतना पढ़ाई करें, इतना पढ़ाई करें कि हमेशा टॉपर रहें। अगर आप किसान हैं तो इतना अन्न उपजाएं, मतलब जितना ज़्यादा अन्न उपजा सके उतना उपजाइए और देश को दीजिए। अगर आप सोल्जर हैं तो तन मन धन एकदम बिल्कुल न्यौछावर करने के लिए रहिए। ये देखिए दृश्य, कितना खूबसूरत मनमोहक दृश्य। जरा सोचिए अगर मेरी आंखों के सामने ये सब चीज़ें चल रही होगी तो आप भी अगर मेरी जगह होते तो कितना गौरवान्वित महसूस करते। बहुत ही ज़बरदस्त सांसें रुक जाती है ऐसी चीज़ों को देखने में जब हमारे लड़ाकू विमान के पायलट इस तरीके से, सुंदर तरीके से लड़ाकू विमान को उड़ाते हैं। और फॉर्मेशन देखिए कितना ज़बरदस्त, विक्ट्री का सिंबल वही बनाते हैं और लड़ाकू विमान से, जहां पे साढ़े तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ये लड़ाकू विमान उड़ते हैं। सुखोई थर्टी एम के आई, हॉविट्जर और बाकी सारे चीज़ें, हेलीकॉप्टर्स। तो बाकी चीज़ें मैं और भी प्रोवाइड करता रहूँगा। आप इस वीडियो को पूरा देखने का प्रयास कीजिए और देखने के बाद मैं ये आप देखिए कुछ प्रदर्शन, ये आर्मी का जवान सिल्वर कलर की बुलेट मोटरसाइकिल पर अपना प्रदर्शन करते हुए, देखिए कितना मुश्किल होता है इस तरीके से। देखिए स्टंट देखिए आप, कितना कॉन्फिडेंस होगा उनमें और कितनी प्रैक्टिस की होगी उन्होंने इस को, इस करतब को दिखलाने के लिए। जस्ट इमेजिन, देखिए ये मोटरसाइकिल पे योगा कर रही हैं, ये बुलेट मोटरसाइकिल सिल्वर कलर की, ये सारी चीज़ें देखकर कितना गर्व होता होगा। आप जस्ट सोचिए एक बार जरा, ये कितनी बड़ी बात है, अपने आप में बहुत बड़ी बात है। इनफैक्ट ये सारी चीज़ें जो सत्तरवें गणतंत्र दिवस के मौके पे हमारे देश के सैनिकों ने कर दिखलाया। शायद ही पूरे विश्व में ऐसा कोई देश हो जित जो इतनी सारी चीज़ें एक जगह पे इतने लोगों को दिखलाता हो, नहीं है शायद दूसरा कोई। इसीलिए हर एक बार हमारे देश में अलग-अलग देशों के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री चीफ गेस्ट के तौर पर बुलाए जाते हैं ताकि वो चीज़ें देख सकें किस तरीके से हमारा देश भारत अपने आप में महान है और जो हमें गौरवशाली बनाता है, गौरवान्वित करता है। और हर एक सिटीजन, हर एक नागरिक यहाँ का होने के नाते उसका ये कर्तव्य है और हर एक तरीके से वो अपनी भूमिका निभाता है अपने देश को ऊंचा रखने के लिए, हमेशा और हमेशा अपना सर ऊंचा रखने के लिए और अपने थॉट को बिल्कुल फ्री तरीके से। ये देखिए प्रधानमंत्री, तो इस तरीके से ये दृश्य है। इनफैक्ट बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही उम्दा प्रदर्शन।
इनके लिए खाली है।
आप देखते चलिए, बहुत गौरवान्वित। देखिए आप मोटरसाइकिल पे सल्यूट करना कितनी मुश्किल बात है और कितनी प्रैक्टिस, कितनी अभ्यास की ज़रूरत होती है इन सब चीज़ों को करने के लिए। जस्ट इमेजिन, देखिए ये नीचे मोटरसाइकिल चल रहा है, एक इंसान हाथ में लेकर लैपटॉप चला रहा है, दूसरा, ये सारे के सारे आर्मी के जवान्स हैं, ऑफिसर्स हैं, जिन्होंने इस चीज़ को, इस करतब को दिखलाने के लिए पिछले दो महीनों से लगातार प्रैक्टिस कर रहे हैं।
परंतु इसमें बहुत ज्यादा ट्रेनिंग और
आपको भी गर्व होना चाहिए भारत के नागरिक होने के नाते।
थोड़ा सा भी अगर बैलेंस
देखिए जरा, आपके खून में उबाल आएगा इन सब चीज़ों को देखेंगे और आप इस चीज़ को करने के लिए लालायित होंगे कि जो भी मेरा कर्तव्य बनता है उसको मैं तन मन धन से करूं और भारत की
प्रेस्टीज मैटर है जो
गतिशीलता में, भारत की रक्षा में हर एक तरीके से मैं अपने आप को न्यौछावर कर दूं या फिर अपना हंड्रेड परसेंट दे दूं। वही आपका कर्तव्य बनता है और होना भी चाहिए मेरी समझ से। ये संदेश है जो मैं आप सभी को देना चाहता हूं। कृपया करके इस चीज़ को मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा।
उधर कोई वो नहीं होना
जो मैं आज देखा हूं अपने 25वें गणतंत्र दिवस मनाते हुए अपनी ज़िंदगी का, हालांकि मैं इसी साल 18 जनवरी को 25 साल का हो चुका हूं और इसी साल सोचिए 26 जनवरी को उसके ठीक एक सप्ताह बाद लगभग हमने ये चीज़ें देखी, वो भी दिल्ली में। आंखों देखा हाल सुना रहा हूं। बिल्कुल सारी चीज़ें मैंने आज ये देखी है, बहुत ज़बरदस्त। ये देखिए, एक ही मोटरसाइकिल पे इतने सारे लोग, कितना मुश्किल होता होगा इस चीज़ को बैलेंस करना। जस्ट इमेजिन, आप सोचिए एक बार कि अगर आप होते उस जगह पे जो इस चीज़ को कर पाते, और क्यों नहीं होंगे, कल को आप भी हो सकते हैं। आप भी इंडियन आर्मी में, इंडियन एयरफोर्स में, इंडियन नेवी में जाकर अपना नाम रोशन कर सकते हैं और इन सब चीज़ों में भागीदार, इन सब चीज़ों का भागीदार बन सकते हैं ज़बरदस्त तरीके से। ये देखिए राष्ट्रपति को सल्यूट करते हुए, ये देखिए मोटरसाइकिल की टुकड़ी, कितनी ज़बरदस्त, कितना उम्दा प्रदर्शन।
बहुत सुंदर।
माय गॉड, ब्रेथ टेकिंग, सांसें थम जाएंगी इस चीज़ को देखकर इंसानों की। और इस तरीके से भारत के जाबाज तिरंगा लहराते हुए, जस्ट इमेजिन, देखिए,
एक्सपर्टीज क्या है, डिसिप्लिन क्या है, जी हाँ,
वाह, मेरे पास शब्द नहीं है इनके लिए। जितनी तारीफ करूं, जितना अच्छा कार्य कहूं, उतना कम होगा मेरे लिए, इनके लिए।
आर्मी का फ्लैग है और सेंटर में देश का ध्वज, ये तीनों फ्लैग फ्लाई एमकेआई एयरक्राफ्ट। आप जानते हैं
और अब आपको ले चलते हैं भारतीय वायुसेना का प्रदर्शन की तरफ। यह है अवेक्स एयर वार्निंग कंट्रोल सिस्टम, जो कि 400 किलोमीटर दूर से ही दुश्मन के विमान को पहचान लेता है। Defence research defence research development organisation ने इसे बनाया है और बहुत ही महत्वपूर्ण।
उड़ सकता है,
देखिए कितना उम्दा प्रदर्शन।
स्पीड उसके साथ मैच कर रहा है। तकरीबन तीन
ये ध्रुव फॉरम बोलते हैं इसे, ध्रुव फॉरम में ये उड़ रहा है विमान।
डाइस के
बहुत ही खूबसूरत दृश्य, बहुत ही खूबसूरत दृश्य आप जरूर देख पा रहे हैं।
आज के दिन ये नेत्रा जहाज नेफा में भी सी वन सेवेंटी हम लैंड कर चुके हैं।
और ये देखिए, ये भी ध्रुव फॉरम में हमारे लड़ाकू विमान जैगवर फॉरम में, इसे जैगवर फॉरम कहा जाता है।
रीजनल देख रहे हैं कि सू थर्टी जो जहाज है
सी सेवनटीन ग्लोब मास्टर इस विमान का नाम है।
पूरी फॉर्मेशन दूर से नजर आ सके और
सी सेवेंटीन ग्लोब मास्टर के साथ सुखोई, दो सुखोई थर्टी एम के आईज हैं। पहले है सी सेवेंटीन ग्लोब मास्टर और पीछे से दो सुखोई, जो कि जैगवर फॉरम में
सुंदर लग रही है। अभी देखिए पहुंचने वाली है।
इस करतब को दिखलाते हुए कितना गर्व होता है हमारे भारतवासियों को जब इस तरह की चीजें देखते हैं। बहुत जबरदस्त, बहुत ही उम्दा प्रदर्शन।
इसके बाद जो आने वाली फॉर्मेशंस हैं डेडिकेटेड फाइटर फॉर्मेशन, फॉर्मेशन है जैगुआर।
जरा देखिए इन सब चीजों को, वाह,
पांच जैगुआर जहाज बहुत तेजी सब जहाज अपना एक स्ट्रीम कर रहे थे,
जबरदस्त, जबरदस्त, जबरदस्त।
ये सारे जहाज जो फाइटर जहाज उड़ाते हैं वो हमेशा ट्विन इंजन जहाज होते हैं, इसलिए क्योंकि सेफ्टी का सवाल है, बहुत पब्लिक देश की नीचे है। इसके बाद
तो इस वीडियो को देखिए, मैक्सिमम लोगों को दिखाइए और जितना ज़्यादा शेयर कर सकते हैं शेयर कीजिए, ताकि आप सभी से मेरी गुजारिश है कि आज के दिन ये संकल्प लीजिए कि अपने देश के लिए आप जितना कुछ कर सकते हैं कीजिए, ताकि हमारा देश निरंतर गति से आगे बढ़ते जाए और पूरे विश्व के मानचित्र में एक दिन सबसे महान बन जाए। Thank you for watching and all the best, and at last I would wish once again happy Republic Day to all of you. Thank you very much.